आज मैं बनाने जा रही हूँ हम सभी की पसंद रेस्टोरेंट वाली पनीर चिली, जिसे आप चिली पनीर भी बोलते हैं। आज चिली पनीर की एक ऐसी रेसिपी बताऊँगी कि अगर आप मेरे तरीके से बना लिया ना तो आप रेस्टोरेंट से ज़्यादा घर पर ही बनाकर खाना पसंद करेंगे, एकदम परफेक्ट तरीके से। और एकदम टिप्स एंड ट्रिक के साथ बताऊँगी कि आप ज़्यादातर घर पर ही बनाकर खाना पसंद करेंगे। इसीलिए आप इस वीडियो में लास्ट तक ज़रूर बने रहिएगा ताकि स्टेप बाय स्टेप अच्छी तरह से समझ आ जाए। तो चलिए recipe room में आपका स्वागत करती हूँ। रेसिपी शुरू करने से पहले यदि हमारी वीडियो अच्छी लगती हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। सबसे पहले हम शिमला मिर्च को काट लेंगे और पनीर को भी काट लेंगे और एक प्याज भी डालना है, उसको भी ज़्यादा बारीक भी नहीं काटना है, नॉर्मल साइज में इसको काट लेना है। और अच्छे से तेल गरम कर लेंगे दो से तीन चम्मच के करीब, और चार शिमला मिर्च डालेंगे और एक बड़ा वाला प्याज डाल देंगे काट के। और इसको अच्छे से हम फ्राई करेंगे। फ्राई भी जो करना है ना, लो टू मीडियम फ्लेम पे ही इसको एक दो बार चलाएँगे, फिर जब ये अच्छे से इसमें डाल देंगे तो हाई फ्लेम पे इसको हम पकाते जाएँगे। बिना ढके ही इसको मीडियम टू हाई फ्लेम पे फ्राई करते जाना है। इसको ढक देंगे तो ज़्यादा पक जाएगा। इसको आपको 80 परसेंट तक ही पकाना है। 80 परसेंट जब पक जाएगा तो अपने आप आपको पता लग जाएगा कि हाँ ये अच्छे से पक गया। देखिए ऐसे ही आपको फ्राई करना है, देख रही हैं, ऐसे ही, इससे ज़्यादा भी नहीं आपको करना है। फिर इसको हम निकाल लेंगे किसी बर्तन में। और पनीर जो हम काट के रखे थे इसमें दो चम्मच के करीब हम कॉर्नफ्लोर डाल देंगे। आप चाहे तो मैदा भी डाल सकती हैं या चावल का आटा भी डाल सकती हैं, यदि कॉर्नफ्लोर नहीं है तो। हम आपको ऑप्शन दे दिए, जो भी चाहे आप डाल सकती हैं इसमें। ऐसे ही मिला लेंगे, सारे एक ही बार में नहीं डालना है, धीरे धीरे करके मिलाना है। थोड़ा लगेगा तो और हम बाद में डाल के अच्छे से मिला लेंगे। देखिए हम डाल रहे हैं ना ऊपर से, ऐसे ही धीरे धीरे करके डालना है, अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसको और दो से चार मिनट के लिए हम इसको छोड़ देंगे। जब ये अच्छे से कोट हो गया इसके ऊपर तो हम इसको तेल में फ्राई करेंगे। ऐसे ही फ्राई करना है, धीरे धीरे हल्के हाथ से करना है, ज़्यादा हम मिलाएँगे तो ये टूट जाएगा, अच्छा नहीं लगेगा फिर देखने में। कितना अच्छा लग रहा है देखिए। ऐसे ही करके मीडियम फ्लेम पे ही तलना है इसको, ज़्यादा हाई पे इसको पनीर नहीं तलना है। ऐसे ही निकाल लेंगे तल के और हम इसी में जो तेल बचा हुआ है इसी में फिर हम आगे का प्रोसेस इसमें करना है। तो इसके लिए हम प्याज भी काट लेंगे, एक मीडियम साइज़ का प्याज लेना है इसके लिए, और बारीक भी नहीं काटना है और ज़्यादा मोटा भी नहीं काटना है, नॉर्मल ले लेना है।
इसी बाउल में हम एक कप के करीब पानी डालेंगे और एक चम्मच के करीब कॉर्नफ्लोर डाल देंगे। जब कम लगेगा तो बाद में हम और डालेंगे, लेकिन अभी एक ही चम्मच डाल रहे हैं। फिर हम थोड़ा सा ग्रीन चिली भी डालेंगे, सोया सॉस भी डालेंगे आधा आधा चम्मच के करीब, और तीन से चार चम्मच के करीब टमाटो केचप डालेंगे। तीनों को हम अच्छे से मिला लेंगे और देखिए ऐसे ही मिलाना है आपको अच्छे से। फिर प्याज को हम इधर फ्राई कर लेंगे। प्याज भी छोटे साइज़ का लेना है, ज़्यादा बड़ा प्याज इसमें नहीं डालना है, क्योंकि हम पहले भी डाल चुके हैं प्याज को। प्याज को ज़्यादा बारीक भी नहीं करना है, ऐसे ही काटना है आपको। और इसी घोल को हम इसमें अब डाल देंगे और कुछ देर तक हम पकाएँगे इसको। देखिए इसको डालने के बाद ये अपने आप गाढ़ा होते जा रहा है। ये इसमें थोड़ा सा हम लाल मिर्च का पाउडर भी डाल देंगे, क्योंकि हम लाल मिर्च डाले नहीं थे ना, तो इसमें हमें डालना है। चाहे तो आप हरी मिर्च भी डाल सकती थी प्याज के साथ, मेरे पास था नहीं तो मैं बोली अभी चलो पाउडर ही डाल देते हैं इसमें। और यदि ये भी नहीं है तो आप कश्मीरी लाल मिर्च भी डाल सकते हो, उससे कलर भी बहुत अच्छा आएगा। और एक चम्मच के करीब हम नमक डाल दिए इसमें। हम नमक तो डालना ज़रूरी है, क्योंकि पहले भी हम नमक थोड़ा सा ही डाले थे। और एक चम्मच के करीब हम इसमें शहद डाल देंगे। यदि आपके पास शहद नहीं है तो आप चीनी भी डाल सकती हैं। और ये शहद भी जो था हमारे पास थोड़ा जम गया था, इसीलिए ऐसे लग रहा है देखने में, नहीं तो आप बोलेंगे ये कौन सा शहद है भाई। हाई फ्लेम पे ही इसे और कुछ देर तक हम पकाएँगे। अब इसमें हम एक चम्मच के करीब सिरका डाल देंगे, ज़्यादा नहीं डालना है। आपका पनीर और शिमला मिर्च यदि कम है तो आप आधी चम्मच ही सिरका डालिएगा, नहीं तो टेस्ट ख़राब हो जाएगा, ये अच्छा नहीं लगेगा। इस हमें परफेक्ट भी तो बनाना है। इसको अच्छे से हम मीडियम टू हाई फ्लेम पे फिर से चलाएँगे और इसमें हम थोड़ा और कॉर्नफ्लोर का घोल डालेंगे, क्योंकि ये जो ग्रेवी थी ना हमारी कम लग रही थी, तो इसमें हम पानी और एक चम्मच के करीब कॉर्नफ्लोर डाल दिए। एक चम्मच से कम ही है, थोड़ा पानी एक कप के करीब था। तो अच्छे से इसमें मिला देंगे और उबलने का वेट करेंगे। जब ये अच्छे से उबल जाएगा तो इसमें पनीर और शिमला मिर्च फ्राई किया हुआ जो था उसको डाल देंगे हम अच्छे से, और हल्के हाथों से इसको हम चलाते जाएँगे। देखिए कितना अच्छा लग रहा है ये देखने में। अच्छे से जब मिक्स हो जाएगा फिर इसको हम गैस को बंद कर देंगे। बंद करने के बाद कुछ देर तक हम इसको ढक के छोड़ देंगे। और आप बोलेंगे कि इसमें आपने तो अदरक और लहसुन तो डाला ही नहीं, हम इसीलिए इसमें नहीं डाले कि इसका टेस्ट हमें कुछ अच्छा सा बनाना है, इसीलिए इसको हम बाद में डालेंगे। आगे देखते जाइए तब पता लगेगा। एक कलछी हम गर्म होने के लिए रखे हैं इधर, और उसमें हम दो से तीन चम्मच के करीब तेल डाल देंगे। और इसी में हम थोड़ा सा लहसुन और अदरक को कूट के डाले हैं, कद्दूकस करके, बारीक काट के नहीं डालना है उसको, कद्दूकस कीजिए या नहीं तो किसी चीज़ से कूट के डाल दीजिए इसको अच्छे से। अब इसको हम कुछ देर तक ऐसे ही फ्राई करेंगे। जब ये लाल हो जाएगा थोड़ा, और इसको हम अच्छे से चारों साइड से फैला देंगे और अच्छे से चलाएँगे, तभी तो इसका टेस्ट आएगा। यही है इसका सीक्रेट।
ये जब आप बनाएँगे और खाएँगे ना, तब बोलेंगे हाँ टेस्ट क्या लाजवाब है। बहुत ही बढ़िया और ज़बरदस्त तैयार होगी बिना किसी शिकायत के। देखिए कितना सुंदर लग रहा है। थोड़ा सा इसमें ऊपर से तिल भी डाल देंगे। रोटी, चावल, पूड़ी, पराठे के साथ खाइए, सबको खिलाइए। फिर मिलते हैं एक नई टेस्टी और बहुत ही आसान सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।